किसान भाइयों, आप तो ज़रूर धान लगाए होंगे या लगाने वाले होंगे, लगाने वाले होंगे तो भी आप ये पहले डाल सकते हैं। मैं जो दो खाद बताऊंगा, ये दो खाद इतना इम्पोर्टेंट है, अगर आप नहीं डालिएगा तो बड़े बड़े किसान यही डालते हैं और इससे अपना कल्ला का फुटाव बहुत ज़्यादा करवा लेते हैं। और खेतों में कल्ला का फुटाव ऐसे हो जाता है जो एक प्लांट से बीस प्लांट बन जाता है, जिससे खेत में और भी बढ़वार होने लगता है और धान का फसल उनका लहलहाने लगता है। और वो लोग ये बात नहीं बताते हैं, किसी को कोई सीक्रेट नहीं बता पाते हैं और कहते हैं जो ऐसे ही फूट गया है, मैं खाद दिया था लेकिन खाद से उतना ज़्यादा नहीं होता है, लेकिन दो देसी चीज़ से इतना ज़्यादा बढ़वार होता है जो आप जान के चौंक जाइएगा। और ये सब आपको कहाँ मिलेगा, कोई भी दुकान पे आप जाइएगा आपको ये सौ रुपये का चीज़ है और सौ रुपये में आपको खेत में भर जाएगा पूरा कल्ला से और खेत में सबसे ज़्यादा आपका धान का पैदावार होगा। इससे अभी से ही पोषक तत्व मिलते रहते हैं, तो ज़्यादा पोषक तत्व की बाद में ज़रूरत नहीं होती है और शुरू से ही पोषक तत्व आप दीजिएगा तो बढ़वार अच्छा होगा और धान का फसल बहुत अच्छा होगा। एक तरह से समझिए शानदार और चमक वाला होगा, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। ऐसे तो लगाने के लिए धान पहले आप खेत में लगाने के लिए जुताई अच्छी तरह से करवा दें और खरपतवार नाशी पहले ही छींट देते हैं। कुछ खरपतवार ऐसा होता है जो आप बाद में लोग डालते हैं, उसका एक वीडियो अलग से बना दिया हूँ, इसी चैनल के नीचे में होगा वीडियो, आप देख लीजिएगा नंबर वन agriculture पे। और आप यूट्यूब पे होंगे, फेसबुक पे होंगे तो वही पेज के नीचे होगा, दोनों पेज पे डाल दिया हूँ, वो आप देख सकते हैं। और ऐसे तो वो मतलब खरपतवार के लिए होता है और चौड़ी और लंबी वाला अलग अलग रहता है, तो दो वो भी आजकल मिक्स में दवा आने लगा है, वो पूछिएगा तो वो आप डाल के और छोड़ देते हैं छः बहत्तर घंटा पानी लगा के, तो उससे आपका खरपतवार का समस्या दूर हो जाता है। लेकिन अगर खरपतवार का समस्या जैसे ही दूर होता है तो माइक्रो न्यूट्रिएंट की कमी वाला एक समस्या आने लगता है, जो कि बहुत ज़्यादा खतरनाक हो जाता है। तो उसके लिए आप माइक्रो न्यूट्रिएंट वाला जो समस्या है इसको बचाने के लिए मैं जो दवा बता रहा हूँ, मतलब दो चीज़, वो आप आराम से कहीं से ख़रीद लीजिए और उसे डालिएगा। लेकिन उसको डालने से पहले आप अच्छी तरह से खल एक ले आए और खल में अढ़ाई सौ ग्राम एक एकड़ के लिए मैं बता रहा हूँ, अढ़ाई सौ ग्राम आपको आपको फिटकिरी लेना होगा, जो कि फिटकिरी आपको कोई भी आसानी से कहीं कोई शॉप पे मिल जाएगा। फिटकिरी आप कोई भी पंसारी के दुकान पे तो आराम से मिल जाता है, या किराना स्टोर पे जाइएगा वहाँ अढ़ाई सौ ग्राम फिटकिरी ले लीजिएगा। फिटकिरी और आपको 10 से 15 के जी आपको जो सरसों का खल होता है, मतलब खली जो इसे कहा जाता है, कहीं जो आपके क्षेत्र में क्या कहा जाता है ज़रूर कमेंट करके बताएं, और फिटकिरी को भी क्या कहा जाता है। ऐसे मेरे क्षेत्र में सरसों का खल कहा जाता है, वो आप ले लें और अच्छी तरह से 15 से 20 के जी ये तीन दोनों को पीट पीट के मिला मिला के पीट दें और बुकनी कर दें। एकदम मोटा बारीक हो जाना चाहिए, जितना बारीक आपका होना चाहिए और भी मतलब आपसे हो सके उतना बारीक कर दें, एकदम पतला महीन कर दें और एक एकड़ के लिए ये आपको बन जाएगा और आराम से आप पूरा में छींट दें जहाँ धान का खेत हो एक एकड़ के लिए। अगर ज़्यादा है थोड़ा ज़्यादा भी दे सकते हैं आपको। ये खल जो होता है वो ज़्यादा भी दे सकते हैं, बीस के जी भी दे सकते हैं, पच्चीस के जी भी दे सकते हैं। वो आपके पास अगर होगा तो ये खल आपको तेरह से चौदह रुपये मिलता है या कहीं कहीं बीस पच्चीस रहता है। तो आपके क्षेत्र में कैसा है ये भी दाम हमको ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और फिटकिरी का तो कोई उतना ज़्यादा दाम ही नहीं रहता है। इससे ये होगा फिटकिरी जो डालिएगा तो ये होगा नीचे जितना भी आपको नाइट्रोजन उट्रोजन दिए रहेंगे वो सब बढ़वार में काम देगा और आपका तुरंत मतलब देखिएगा दो से चार दिन में आपका फुटाव देने लगेगा और इतना ज़्यादा धान फूटेगा जो आप समझ ही सकते हैं। एक झाड़ी बना लेगा और बहुत बड़ा झाड़ी झाड़ी बना के और बहुत सुंदर आपका धान का फसल हो जाएगा और एकदम आपका करची के आकार का मतलब मोटा मोटा आपके उंगली का आकार का बन जाएगा। हम तो खल पहले ही दे देते हैं, खल इसलिए दे देते हैं जब मैं जुताई करवाता हूँ मतलब उसी में खल डाल देता हूँ। पंद्रह से बीस के जी नहीं, हम पचास के जी डालते हैं एक एकड़ के लिए। वो इसलिए डालते हैं जो इसमें फ्लिप बना रहे और जैसे ही वो फंगस लग जाता है ऊपर में फ्लिप बना देता है और पानी को एब्जॉर्ब करके रखता है और जो कि धान के लिए बहुत अच्छा रहता है खल। और फंगिसाइड फंगस नहीं लगेगा क्योंकि आप फिटकिरी डालिएगा तो फंगिसाइड का कोई प्रयोग होता नहीं है। धन्यवाद इतना देर वीडियो देखें तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करें।